Hello, good afternoon students. Last lecture में हम ये डायरेक्शन ऑफ फ्लो के कारण जो रेजिस्टेंस चेंज आता है उसको पढ़ रहे थे, ठीक है। और हमने ये वाले क्वेश्चंस किए थे। आज हम नई चीज़ करने वाले हैं, that is change in resistance due to temperature. Change in resistance, resistance due to temperature. तो टेम्परेचर की वजह से जो चेंज आती है उस पर थोड़ी सी स्टडी है, ठीक है। आपने टेंथ क्लास में भी पढ़ा होगा कि टेम्परेचर चेंज करने से रेजिस्टेंस चेंज हो जाती है। तो रेजिस्टेंस का जो हमने फॉर्मूला पढ़ा था वो पढ़ा था R is equal to two M L upon N E square tau into A, where M is mass of conductor की electron, electron, L is length of conductor, N is number of free charge carriers per unit volume, E is charge on electron, tau is the relaxation time कि दो आ, उसकी कोलिजन्स के बीच में कितना समय लगता है, and A is the area of cross section of that conductor. और हमने यहाँ से मैं ये कह सकता हूँ कि rho conductivity is equal to two M upon N E square tau, इस चीज़ पे। तो हम दो चीज़ों के बारे में साइमल्टेनियसली बात करते हैं, एक तो कंडक्टर के बारे में, एक सेमीकंडक्टर के बारे में, ठीक है, सेमीकंडक्टर के बारे में। तो जब हम टेम्परेचर इंक्रीज़ करते हैं, कंडक्टर का टेम्परेचर हमने इंक्रीज़ किया और सेमीकंडक्टर का भी टेम्परेचर इंक्रीज़ किया, दो हमारे पास मटेरियल है, एक हमारे पास ये कंडक्टर है और यहाँ पे एक मान लीजिए सेमीकंडक्टर है, दो मटेरियल्स हैं। तो जैसे ही आप टेम्परेचर इंक्रीज़ करोगे तो कंडक्टर का जो टाउ है, ठीक है, उसमें क्या अंतर, मास में क्या अंतर आता है, कोई नहीं। एन में क्या अंतर आता है, देखिए कंडक्टर में तो जितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं वो सारे फ्री हैं, तो अगर आप उसका टेम्परेचर भी बढ़ा दोगे तो ऐसे नहीं है कि वो बढ़ जाएँगे। तो एन रिमेन्स कांस्टेंट, इसका एन है जो वो कांस्टेंट रहता है, और एन कांस्टेंट रहता है तो जो टाउ है वो कम हो जाता है, टाउ कम हो जाता है <clears throat> मतलब वो जल्दी जल्दी उनके पास एनर्जी आती है तो उनका टकराना वो जल्दी जल्दी होता है, इसीलिए रिलैक्सेशन टाइम है जो वो कम रह जाता है कंडक्टर के केस में। तो अगर टाउ कम हो जाता है तो रो कम हो जाता है, ठीक है, सॉरी रो बढ़ जाता है, टाउ कम हो गया तो रो बढ़ गया, तो इसकी रेजिस्टेंस बढ़ जाती है। तो मतलब कहने का कि टेम्परेचर इंक्रीज करने से, टेम्परेचर इंक्रीज करने से कंडक्टर की जो रेजिस्टेंस है वो बढ़ जाती है। अब सेमीकंडक्टर पे आते हैं। जैसे ही मैं टेम्परेचर बढ़ाता हूँ, ये जो एन है ना, ये एन बढ़ जाता है। एन हम आखिरी चैप्टर में हम जाके अपने पढ़ेंगे कि ये एन क्यों बढ़ता है, बट अभी के लिए आप मेरे पे विश्वास रखिए कि एन बढ़ जाता है, ठीक है, एन बढ़ जाता है और जो टाउ है वो टाउ तो डिक्रीज ही करता है इस केस में भी, बट जो रो है वो डिक्रीज कर जाता है। क्यों? क्योंकि जो एन है वो बढ़ गया, ठीक है, और जो टाउ है वो डिक्रीज कर गया, तो ये जो फैक्टर है ना <coughs> ये बड़ा हो जाता है, जो रो है वो आ, रो है जो वो छोटा हो जाता है। अगर एन बढ़ जाएगा और टाउ छोटा आ जाएगा, टाउ छोटा आ जाएगा तो रो बढ़ेगा, बट एन बढ़ेगा तो रो छोटा होगा। तो डोमिनेट कौन करता है? डोमिनेट करता है, dominating factor is N, factor is N, तो एन डोमिनेटिंग फैक्टर है, ठीक है। मैं फिर रिपीट करता हूँ, अगर आप टेम्परेचर बढ़ाते हो तो number of free charge carriers बढ़ जाते हैं, अगर एन बढ़ेगा तो रो छोटा हो जाएगा। और जो टाउ है इस केस में भी ही छोटा होता है सेमीकंडक्टर के केस में, क्योंकि वो रिलैक्सेशन टाइम कम हो जाता है। तो अगर टाउ कम हो गया तो ये रो की वैल्यू बढ़नी चाहिए। तो एक फैक्टर उस रो की वैल्यू को बढ़ा रहा है, एक कम कर रहा है। अगर एक बढ़ा रहा है एक कम कर रहा है तो जो डोमिनेट करेगा उसी की मर्जी चलेगी, तो एन डोमिनेट करता है, इसीलिए रो की वैल्यू बढ़ जाती है। अगर रो की वैल्यू बढ़ जाती है ओवरऑल, सॉरी रो की वैल्यू यहाँ पे बढ़ जाती है ओवरऑल, तो रेजिस्टेंस की वैल्यू है जो, मैंने उल्टा लिख दिया, ये रो की वैल्यू इसमें बढ़ती है ना तो इसमें कम हो जाती है रो की वैल्यू, तो रेजिस्टेंस की वैल्यू भी कम हो जाती है। तो कहने का मतलब ये है कि टेम्परेचर बढ़ाने से सेमीकंडक्टर में रेजिस्टेंस कम हो जाती है, ठीक है, ये ऐसा होता है। तो अब हम इसका थोड़ा सा मैथमेटिकल स्टडी करते हैं इस चीज़ की, रेजिस्टेंस पे, ठीक है। जो चेंज इन रेजिस्टेंस है टेम्परेचर के साथ, ठीक है, change in resistance D R, change in resistance, change in resistance D R है जो, that is directly proportional to R naught, where R naught is initial resistance, ठीक है। मतलब जब उसका टेम्परेचर हमने, जिस टेम्परेचर पे हमने टेस्टिंग की थी वहाँ पे उसका टेम्परेचर, उसका रेजिस्टेंस are not था, इनिशियल, इनिशियल रेजिस्टेंस, और फिर बढ़ के कुछ और हो जाएगा जैसे जैसे मैं टेम्परेचर बढ़ाऊँ। और ये जो चेंज इन रेजिस्टेंस है also depends upon D T, that is change in temperature, change in temperature, ये टेम्परेचर पे भी डिपेंड करता है। एंड जो आर फाइनल आया मेरा, या इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ D R is equals to alpha, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के साइन है और ये अल्फा ड्रॉ कर रहा हूँ मैं, alpha R naught D T, where alpha is called coefficient of thermal resistance, coefficient of thermal resistance, coefficient of thermal resistance. ये थर्मल रेजिस्टेंस क्या है? देखिए अलग-अलग मटेरियल अलग-अलग तरह से बिहेव करते हैं। किसी का टेम्परेचर आप पाँच डिग्री बढ़ाने पे, मान लीजिए दो मटेरियल है मेरे पास ए और बी, इसका टेम्परेचर भी मैंने पाँच डिग्री बढ़ाया, इसका भी, बट इसकी रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गई और इसकी रेजिस्टेंस बहुत कम बढ़ी। तो ये मटेरियल की प्रॉपर्टी है alpha, coefficient of thermal resistance. तो ये जो मेरे पास डी आर आया, ये चेंज इन रेजिस्टेंस है, अल्फा मेरे पास कोफिशिएंट ऑफ थर्मल रेजिस्टिविटी है, थर्मल रेजिस्टेंस है, are not मेरे पास इनिशियल टेम्परेचर, इनिशियल रेजिस्टेंस है, D T change in temperature है। तो अगर आपको चेंज इन टेम्परेचर ये मेरे को लिखना है और दोनों तरफ मैं इंटीग्रेट कर दूँगा, ठीक है। और ये आर इनिशियल है, are not, और ये आर फाइनल है। तो इसको मैं सॉल्व करूँगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, R final minus R initial R naught, और अल्फा मेरे पास कांस्टेंट है और ये मेरे पास आ गया R naught, sorry R naught तो कांस्टेंट है, ये आ जाएगा अल्फा इंटू डी टी। अब ये अल्फा है जो दिस कैन बी, ये आपके पास गिवन हो सकता है as a function of time T, ठीक है। Alpha can be given as a function of time T, alpha time T का फंक्शन हो सकता है। एंड 99% केसेस में 99% alpha will be, will be constant, alpha constant होता है, ठीक है। प्रैक्टिकली अगर आप देखोगे, ये अल्फा है, ठीक है, तो अगर आप प्रैक्टिकली देखोगे तो मान लीजिए कि अल्फा की वैल्यू है 0.1 एट, अल्फा की वैल्यू 0.1 है एट मान लीजिए 1 डिग्री सेल्सियस, और अल्फा की वैल्यू हो जाएगी 0.12 एट 100 डिग्री सेल्सियस। तो इसमें बहुत ज़्यादा चेंज नहीं आता, ठीक है, ये बहुत स्लोली बढ़ता है, इसीलिए हम इसको ऑलमोस्ट कांस्टेंट मान लेते हैं। अगर ये कांस्टेंट है, if alpha is constant, if alpha is constant, तो मेरे पास जो रिलेशन आ जाएगा वो आ जाएगा R F minus R naught is equal to R naught alpha D T. और अगर कोई आपको फंक्शन गिवन है तो आप उसको इंटीग्रेट कर लोगे, एज आ, वो आपको alpha as a function of time T given होगा, ठीक है। तो आर एफ क्या आ जाएगा मेरे पास, आर एफ आ जाएगा R naught plus R naught alpha delta D T, तो मेरे पास आ जाएगा R naught one plus alpha D T, ठीक है। <clears throat> तो आर फाइनल मेरे पास आ गया R F is equals to R naught one plus alpha D T. अब देखिए अल्फा इज पॉजिटिव क्योंकि अल्फा की वैल्यू बढ़ती है फॉर कंडक्टर्स, ठीक है, ये इसकी वैल्यू है जो अल्फा पॉजिटिव होता है कंडक्टर्स के लिए, and alpha is negative for semiconductor, semiconductor, ठीक है। तो आपको अल्फा पॉजिटिव और नेगेटिव कब लेना है, जब कंडक्टर आए तो पॉजिटिव, सेमीकंडक्टर आए तो नेगेटिव, ठीक है। ऐसी अगर मान लीजिए मैं रेजिस्टिविटी की बात करूँ, alpha is positive for conductor because R will increase with T, ठीक है। क्यों लेना है, because R will R will increase with T. अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो आर बढ़ेगा, इसीलिए पॉजिटिव होना चाहिए। एंड ये आर इसका नेगेटिव क्यों होता है? Because R will decrease, R decrease करता है विद टी। अगर आप टेम्परेचर बढ़ाते हो तो हमने देखा है कि रेजिस्टेंस सेमीकंडक्टर का डिक्रीज करता है, तो इसीलिए ये नेगेटिव आ जाएगा अल्फा, ठीक है। ऐसी हम रेजिस्टिविटी के लिए भी लिख सकते हैं, resistivity final is equal to resistivity initial one plus alpha, इसको डी टी को मैं डेल्टा टी लिख लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे भी हम डेल्टा टी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये मेरे पास रेजिस्टिविटी का रिलेशन आ गया, ये रेजिस्टेंस का रिलेशन है और नीचे वाला रेजिस्टिविटी का रिलेशन है, ठीक है। <coughs> अब बच्चा पूछ सकता है कि सर टेम्परेचर बढ़ाने में हमने पढ़ा था कि डायमेंशंस में भी चेंज आती है, ठीक है, लेंथ और एरिया भी चेंज होता है। अगर लेंथ और एरिया में चेंज आ जाता है तो फिर रेजिस्टेंस में हम ऐसे कैसे कह सकते हैं कि ये चेंज आएगा, ठीक है। तो देखिए इसका भी हमारे पास सोल्यूशन है। हम अल्फ़ा ले लेते हैं कॉफिशिएंट ऑफ थर्मल रेजिस्टेंस, हम सब चीज़ों को कंसिडर करते हैं, ठीक है, thermal resistance and alpha dash एक ले लेते हैं, that is coefficient of alpha dash को हम कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन बोलते हैं, ठीक है, थर्मल एक्सपेंशन। ये मैं प्लस वन वाला कॉन्सेप्ट इसमें मिक्स करने जा रहा हूँ अब, ठीक है। हमने पढ़ा था कि टेम्परेचर बढ़ाने से लेंथ और एरिया भी चेंज हो जाते हैं। अगर लेंथ ऑफ एरिया चेंज होते हैं तो हम ये कैसे कह सकते हैं कि रेजिस्टेंस बढ़ेगा या कम होगा, ठीक है। हम ऐसे श्योरली कैसे कह सकते हैं? एक तो रेजिस्टेंस में अल्फ़ा ये चेंज हो जाता है तो अल्फ़ा डैश में भी चेंज आता है, ठीक है। तो दोनों चीज़ों को एक साथ रख के देखते हैं। देखिए R is equal to rho L upon A होता है, टेकिंग लॉग बोथ साइड्स, ठीक है। तो टेकिंग लॉग बोथ साइड्स तो log natural R is equal to log natural rho plus log natural L minus log natural A. तो डिफ्रेंशिएटिंग बोथ साइड्स तो मेरे पास आ गया D R upon R is equal to D L upon L, sorry D rho upon rho plus D L upon L minus D A upon A. तो देखिए जब हम चेंज इसकी चेंज लिखते हैं, जैसे डी एल की लिखते हैं तो वो हम लिखते हैं alpha dash D L D T, sorry alpha dash delta T, ऐसे लिखते हैं ना। अगर आपको याद हो length final is equal to length initial one plus alpha dash delta T, ऐसे। तो हम तो ये चेंज लिख रहे हैं, अगर चेंज लिख रहे हैं तो हम इसको क्या लिखेंगे, यहाँ पे एल आ जाएगा, ओरिजिनल एल, ये इसको एल नॉट जिसको हम बोल रहे हैं। तो अगर मैं डी आर की वैल्यू लिखता हूँ तो डी आर की वैल्यू मेरे पास, इसको तो मैं डी आर अपॉन are लिख लेता हूँ एक बार, और डी रो को, ये रजिस्टिविटी को यहाँ से मैं लिखूँगा, ये मैं चेंज लिख रहा हूँ तो मेरे पास आएगा rho alpha delta T upon rho plus D L की वैल्यू यहाँ से लिखता हूँ तो L alpha dash delta T upon L minus A. अब यहाँ पे मैं two alpha dash delta T upon A, ये टू याद कीजिए, अगर आपको याद होगा तो इसको बीटा से लिखते हैं। टू अल्फ़ा को हमने बीटा लिखा था और थ्री अल्फ़ा को हमने गामा लिखा था, ठीक है। ये एक्सपेंशन ऑफ मटेरियल की बात कर रहा हूँ प्लस वन में जो आपने पढ़ा था। तो यहाँ से ए ने ए को, एल ने एल को, रो ने रो को मार लिया, और ये अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो ये मेरे पास डी आर अपॉन are है जो, वो आ जाएगा मेरे पास alpha delta T plus alpha dash delta T और अल्फ़ा डैश ये माइनस आ जाएगा ना, क्योंकि ये तो कट गए तो वन माइनस टू ये मेरे पास अल्फ़ा डैश आ जाएगा। अब प्रॉब्लम ये होती है कि जो अल्फ़ा है ना उसकी जो रेंज है वो वेरी करता है। अल्फ़ा की जो रेंज है वो है मेरे पास ten raise to power minus two में वो वेरी करता है, और जो अल्फ़ा डैश है उसकी रेंज वेरी करने की क्या है टेम्परेचर के साथ ten raise to power minus five. तो जो अल्फ़ा डैश है ना that is very very less as compare to alpha, उसमें बहुत ज़्यादा चेंज नहीं आता, चेंज तो आता है बट इसके मुकाबले बहुत सारा बहुत कम चेंज आता है, इसीलिए हम अल्फ़ा डैश को उड़ा देते हैं, ठीक है। तो मेरे पास डी आर अपॉन are का जो रिलेशन आता है वो अप्रॉक्सीमेटली कितना आता है, अल्फ़ा डेल्टा टी। तो यहाँ पे मैं जो डी आर लिखता हूँ, D R is equals to is equals to R alpha delta T, ये हमने रिलेशन यहाँ पे किया था, ये जो लिखा था ये चीज़, ठीक है, ये जो लिखा था, या आप इसको भी कह सकते हैं R final minus R initial is equal to R initial alpha D T. तो ये मेरे पास रिलेशन आ जाता है। इसकी ये एक तरह की डेरिवेशन है छोटी सी, ठीक है। तो हमें ये चीज़ समझ आ गई कि हाँ भाई जब हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो उसका लेंथ और एरिया भी चेंज होता है, बट वो चेंज इतनी स्मॉल है कि उसको हम कंसिडर नहीं करते। कॉफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन है जो, उसकी वैल्यू बहुत कम होती है as compare to coefficient of thermal resistance के मुकाबले, ठीक है, इसीलिए हम उसको बहुत ज़्यादा कंसिडर करते नहीं हैं। अब और देखिए एक प्रॉब्लम और है हमारे सामने। अब वो प्रॉब्लम क्या है, मान लीजिए कि आप, आपको ऑर्डर आ गया कि भाई हमें कोई इंस्ट्रूमेंट बना के भेजना है जिसमें रेजिस्टेंस लगती है, ठीक है। हमने यहाँ पे मान लीजिए एक बंदे ने इंडिया में वो इंस्ट्रूमेंट बना दिया ऐसे, और उसकी रेजिस्टेंस are है, ठीक है, और वो चली गई चीज़ कहीं बहुत ठंडे एरिया में, जैसे मान लीजिए यूरोप में चली गई, और वहाँ पे उन्होंने चेक किया, ठीक है, तो क्योंकि टेम्परेचर के साथ रेजिस्टेंस चेंज होती है तो उसकी रेजिस्टेंस are dash होगी, तो ये तो इंस्ट्रूमेंट बेकार हो गया, उनके लिए काम नहीं करता, तो आपका तो नुकसान हो गया इस चीज़ में। तो ये प्रैक्टिकल एग्जांपल है, जब भी आप ऐसे एक जगह पे कोई इंस्ट्रूमेंट बनाते हो और दूसरी जगह पे वो जाती है तो उसका रेजिस्टेंस चेंज हो जाता है due to change in temperature. तो इस चीज़ को काउंटर करने के लिए फिर हम क्या करें, तो इसको हम एक क्वेश्चन के रूप में समझते हैं कि ऐसे कैसे करते हैं इसको ठीक फिर, ठीक है। तो हमारे पास है find relation between, relation between rho one, rho two and alpha one and alpha two such that, such that total resistance, total resistance, resistance of system, system is constant. अगर टोटल सिस्टम की जो रेजिस्टेंस है वो कांस्टेंट रहे, तो उन्होंने सोचा कि यार मैं इसको मैं समझाता हूँ उन्होंने क्या किया। उन्होंने सोचा कि मैं ना इसकी जो इसके अंदर लगी हुई रेजिस्टेंस है ना उसको मैं ऐसे मटेरियल से बनाता हूँ, एक कंडक्टर और एक सेमीकंडक्टर जोड़ देता हूँ। मुझे पता कि अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस कंडक्टर की तो कम हो जाएगी, और सॉरी उसकी रेजिस्टेंस, हाँ कंडक्टर की रेजिस्टेंस, कंडक्टर की रेजिस्टेंस टेम्परेचर घटने से कम हो जाएगी और सेमीकंडक्टर की रेजिस्टेंस बढ़ जाएगी। तो मैं इनको ऐसे सेट करके डालता हूँ ताकि उसकी रेजिस्टेंस कांस्टेंट रहे। तो वही ये क्वेश्चन है कि हमने ऐसे मान लीजिए दो रजिस्टर जोड़ लिए, एक कंडक्टर का और एक सेमीकंडक्टर का, दोनों का cross sectional area A A ले लिया और यहाँ से इनको जोड़ लिया यहाँ से, और इसकी भी लेंथ एल ले ली आसान करने के लिए, इसकी भी लेंथ एल ले ली। तो इसकी जो रजिस्टिविटी है वो है रो वन और इसकी रजिस्टिविटी है रो टू, और इसका जो कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन है वो है अल्फा वन, और इसका जो कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन है, थर्मल एक्सपेंशन नहीं सॉरी थर्मल रेजिस्टेंस, वो है अल्फा टू। तो अब इन दोनों की जो इनिशियल रेजिस्टेंस है और जो टेम्परेचर चेंज होने पर रेजिस्टेंस है वो दोनों सेम होनी चाहिए अगर मेरा इंस्ट्रूमेंट हर एक जगह काम करना चाहिए तो। तो इसकी रेजिस्टेंस, इनिशियल रेजिस्टेंस लिखता हूँ rho one L upon A plus rho two L upon A is equals to rho one L upon A one plus alpha one delta T, ठीक है, ये चेंज इन रेजिस्टेंस आ गया, plus rho two L upon A one plus alpha two delta T. मतलब जो इनिशियल रेजिस्टेंस थी वही टेम्परेचर चेंज होने पे रेजिस्टेंस बराबर होनी चाहिए उसकी, ठीक है। तो इसको क्या करें क्या करें, ये फाइनल रेजिस्टेंस है, ये भी फाइनल रेजिस्टेंस है, ये दोनों इनिशियल रेजिस्टेंसेस है। तो इसको आप सॉल्व करोगे तो देखिए rho one L upon A plus rho two L upon A is equal to, इसको वन से मल्टीप्लाई किया तो rho one L upon A plus rho one L upon A alpha one delta T plus rho two L upon A minus, sorry यहाँ पे प्लस ही आएगा, ठीक है। हमें पता नहीं ना अभी कि कौन सा मटेरियल कंडक्टर है, कौन सा सेमीकंडक्टर है, ठीक है। तो हम तो ये प्रूव करना चाहते हैं कि एक कंडक्टर हो और एक सेमीकंडक्टर हो, तो हमने ये प्लस ही माना है। तो ये alpha rho two L upon A alpha two delta T, तो ये rho one L upon A और ये कट गए, और ये और ये कट गए दोनों। तो मेरे पास क्या बचा, मेरे पास बचा rho one L upon A alpha one delta T plus rho two L upon A alpha two delta T is equal to zero, क्योंकि इधर वाली टर्म जीरो होगी। इसका मतलब alpha one plus alpha two is equal to zero, क्योंकि वो सारी टर्म्स बाकी मैं उधर भेज दूँ। This implies alpha one should be equal to negative times alpha two. तो हमें पता चल गया कि एक का अल्फा पॉजिटिव है तो एक का अल्फा नेगेटिव होना चाहिए। This implies one should be conductor and other should be semiconductor. One should be conductor, one should be conductor, conductor and other should be, other should be, should be semiconductor. तो एक कंडक्टर होना चाहिए और एक सेमीकंडक्टर होना चाहिए, ठीक है। <coughs> इसको सॉरी रो वन और रो टू को मैं साथ में लिख लेता हूँ, rho one alpha one rho two alpha two, तो rho one alpha one rho two alpha two, ऐसी चीज़ होनी चाहिए, ठीक है। तो ये मेरे पास फाइनल रिलेशन आता है। ये एग्जाम क्वेश्चन आपको अच्छी किताबों में, हर एक किताब में मिल जाएगा, ऐसे मतलब स्टैंडर्ड क्वेश्चन है ये, ठीक है। और अगर किसी में इस चीज़ में कोई प्रॉब्लम है तो मेरे को ज़रूर बताइए। और कल से हम अपना नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, सर्किट थ्योरी हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे। थोड़ा सा पहले इनिशियली कुछ चीज़ें सीख के फिर सर्किट थ्योरी स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। Thank you.